दोस्तों, Yadnya Investment Academy में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि इंडेक्स क्या होता है। अब इंडेक्स स्टॉक मार्केट के कोरिलेशन में समझने से पहले आइए देखते हैं कि इंडेक्स की जनरल आइडिया क्या है। इंडेक्स एक चेंज गिनने का यानी कि बदलाव गिनने का एक साधन है, जैसे कि हमारा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो इन्फ्लेशन को गिनता है, या फिर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो देश की डेवलपमेंट को गिनता है। तो यानी कि इंडेक्स सिर्फ स्टॉक मार्केट के कोरिलेशन में नहीं होता, इंडेक्स किसी भी चीज़ के लिए फॉर्म किया जा सकता है और चेंज यानी कि बदलाव गिना जा सकता है। आइए अब ये देखते हैं कि स्टॉक मार्केट इंडेक्स क्या होता है। सात हज़ार से ज़्यादा कंपनीज bse और nse दोनों मिलाकर लिस्टेड हैं। अब हर एक स्टॉक का परफॉर्मेंस गिनना ये समझने के लिए कि स्टॉक मार्केट किस तरफ जा रहा है, ये काफ़ी मुश्किल बात है और इतने सारे डेटा से कुछ समझ पाना भी काफ़ी मुश्किल है। और इसीलिए सारे के सारे स्टॉक्स का परफॉर्मेंस गिनने के बजाय सिमिलर स्टॉक्स का ग्रुप बनाकर मार्केट इंडाइसेस बनाए जाते हैं जो स्टॉक मार्केट के परफॉर्मेंस को गिनते हैं। अब ये ग्रुपिंग कई आधार पर की जा सकती है, जैसे कि मार्केट कैपिटलाइजेशन के आधार पर, सेक्टर के आधार पर, स्टॉक प्राइस के आधार पर इत्यादि। मार्केट कैपिटलाइजेशन के आधार पर उदाहरण हो सकते हैं BSE small cap index, BSE mid cap index, Sensex और nifty ये दो लार्ज कैप इंडाइसेस हैं। सेक्टर के आधार पर इंडाइसेस के उदाहरण हो सकते हैं Nifty bank index, Nifty auto index इत्यादि। अब ये इंडेक्स की वैल्यू आपको कहाँ से मिलती है? हर इंडेक्स में कुछ स्टॉक्स होंगे तो हर एक स्टॉक की वैल्यू को ऐड कर इंडेक्स की वैल्यू आपको मिलती है। यदि इस इंडेक्स के किसी भी स्टॉक की वैल्यू चेंज होती है तो इंडेक्स की वैल्यू भी चेंज होती है। उदाहरण के तौर पर सेंसेक्स bse के पहले तीस स्टॉक से बना है और nifty nse के पहले पचास स्टॉक से बना है। पहले तीस और पहले पचास यानी मार्केट कैपिटलाइजेशन के आधार पर जो स्टॉक्स हैं उनसे ये इंडाइसेस बने हुए हैं। अब इन इंडाइसेस की वैल्यू किस तरीके से कैलकुलेट होती है? Free float market capitalisation of grouped stocks, यानी उदाहरण के तौर पर यदि सेंसेक्स को देखें तो पहले तीस स्टॉक्स का जो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन है उसे बेस मार्केट कैपिटलाइजेशन से डिवाइड करते हैं। बेस मार्केट कैपिटलाइजेशन यानी सेंसेक्स का जो बेस ईयर है सेवेंटी एट सेवेंटी नाइन, उस साल में जिन तीस स्टॉक से सेंसेक्स बना था उनका मार्केट कैपिटलाइजेशन, और इस वैल्यू को फिर बेस इंडेक्स वैल्यू से मल्टीप्लाई करते हैं। बेस इंडेक्स वैल्यू यानी कि इंडेक्स वैल्यू बेस ईयर में सेंसेक्स की बेस इंडेक्स वैल्यू हंड्रेड है और nifty की बेस इंडेक्स वैल्यू थाउजेंड है।
तो यहाँ पर फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या है? अब हम मार्केट कैपिटलाइजेशन तो समझते हैं कि stock price into total number of stocks, मगर कुछ स्टॉक्स ऐसे होते हैं जो पब्लिकली ट्रेड के लिए अवेलेबल नहीं होते, जैसे कि प्रमोटर्स शेयर इत्यादि। तो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन सिर्फ उन्हीं स्टॉक्स को गिनती में लेता है जो पब्लिकली ट्रेड के लिए अवेलेबल हो। तो उन स्टॉक्स को लेकर स्टॉक प्राइस से मल्टीप्लाई कर फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन आपको मिलता है। हर स्टॉक का प्राइस या फिर मार्केट कैपिटलाइजेशन अलग होता है और इसीलिए इन स्टॉक्स का वेटेज भी इंडेक्स पर अलग-अलग होता है। एक उदाहरण के मदद से समझते हैं। मान लीजिए पाँच स्टॉक से बना हुआ हमारा जेड इंडेक्स है। ए स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन हज़ार रुपये है, बी स्टॉक का दो हज़ार है, सी का पाँच सौ, डी का सात सौ और ई का आठ सौ। तो यहाँ पर हमारे इंडेक्स की वैल्यू है पाँच हज़ार। कुछ समय बाद डी स्टॉक को छोड़कर बाकी सारे स्टॉक्स की मार्केट कैपिटलाइजेशन वैल्यू में चेंज आता है और फिर हमारे जो इंडेक्स की वैल्यू है वो 5.4 थाउजेंड बनती है। तो यहाँ पर आठ परसेंट का चेंज है। स्टॉक ए का पहले वेटेज हमारे इंडेक्स पर बीस परसेंट था, मगर मार्केट कैपिटलाइजेशन चेंज के बाद अब बाईस परसेंट है। अगर आपको रियल एग्जाम्पल देना चाहें तो H D F C bank limited का nifty पर वेटेज 31 अक्टूबर 2017 पर 9.27 था, वही 31 मई 2018 पर 10.37 है। अब तक हमने स्टॉक मार्केट इंडाइसेस की बात की, मगर इसी तरीके से बॉन्ड मार्केट इंडाइसेस होते हैं जो डेट मार्केट से रिलेटेड होते हैं, कमोडिटी मार्केट के भी अपने इंडाइसेस होते हैं और कुछ स्पेशल प्रकार के भी इंडाइसेस हो सकते हैं, जैसे कि वॉलेटिलिटी इंडेक्स जो वॉलेटिलिटी को मेजर करता है इत्यादि। तो इन इंडाइसेस के उपयोग क्या हैं? पहला तो है सिलेक्शन। जैसे कि आप जानते हैं हर म्यूचुअल फंड किसी ना किसी बेंचमार्क इंडेक्स को फॉलो करता है, तो जब भी हम म्यूचुअल फंड परफॉर्मेंस को चेक करना चाहते हैं तो उसका परफॉर्मेंस बेंचमार्क के अगेंस्ट चेक करते हैं। दूसरा है मार्केट रिप्रेजेंटेशन। जब हम बेंचमार्क इंडाइसेस जैसे कि nifty और sensex के लेवल्स को देखते हैं तो हमें जनरल मार्केट के बारे में पता चलता है, और यदि सेक्टर स्पेसिफिक इंडाइसेस को देखते हैं तो हमें उन सेक्टर्स के बारे में पता चलता है। अगला ये है कि ये सेंटिमेंट इंडिकेटर्स होते हैं। उदाहरण के तौर पर यदि ग्लोबल लेवल पर कोई इकोनॉमिक न्यूज़ होती है, पॉलिटिकल न्यूज़ होती है, तो उसका इम्पैक्ट आपको मार्केट पर दिखाई देगा। यदि कोई रिफॉर्म्स गवर्नमेंट लाती है तो किस तरीके से मार्केट ने इसे एक्सेप्ट किया है, ये भी मार्केट लेवल्स आपको बताएंगे। कई सारे ई टी एफ्स और इंडेक्स फंड्स इन इंडाइसेस पर बेस्ड होते हैं, यानी जिन प्रपोर्शंस में स्टॉक्स इन इंडाइसेस में होते हैं उन्हीं प्रपोर्शंस में ई टी एफ्स और इंडेक्स फंड्स अपने इन्वेस्टमेंट्स करते हैं। तो इस पैसिव टेक्निक से अपने इन्वेस्टर्स के लिए ई टी एफ्स और इंडेक्स फंड्स रिटर्न्स कमाते हैं।
तो दोस्तों, आज इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं इस वीडियो को देखने के बाद आप इंडेक्स के बारे में कई बातें जान गए हों। इस वीडियो को देखने का शुक्रिया। ऐसे ही कुछ और टॉपिक्स के बारे में जानने के लिए हमारा चैनल देखते रहें। यदि आपके कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें पूछ सकते हैं और यदि आपको हमारा चैनल अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है। हमारे वीडियोस को ज़रूर शेयर करें। जाने से पहले आपको बताना चाहते हैं कि आप अपना फ्री Financial Plan हमारे नए पोर्टल जो कि है invest Yadnya dot in पर बना सकते हैं। इसके बारे में और डिटेल्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई हैं। और आप हमारी पहली बुक जो कि है hundred and eight questions and answers on mutual funds and SIP को Amazon, Flipkart इत्यादि पर खरीद सकते हैं। और इस बुक को खरीदने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक हैप्पी इन्वेस्टिंग।